हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन चार कलरों की ऊल से बहुत ही सुंदर रेडीमेड लुक में बच्चों के लिए स्वेटर, jacket, cardigan का डिज़ाइन लेके आए हैं। तो जितना डिज़ाइन देखने में सुंदर रहेगा उतना ही बनाने में आसान है। तो मैंने ये नॉर्मल वूल ली है और इसमें मैंने यहाँ पर देखिए टेन नंबर की ये नीडल ली है। इससे चलिए सीख लेते हैं बहुत ही सुंदर रेडीमेड लुक में ये डिज़ाइन बनाना कि ये डिज़ाइन हमने किस तरह से इसको बनाया है। तो यहाँ पर देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने सिंगल धागे से यहाँ पर आठ के मल्टीपल में फंदे लेके तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए, यानी कि एट के मल्टीपल में फंदे लीजिए, एट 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 लास्ट में हमारे थ्री फंदे बचे। इस तरह से फंदे लीजिए और डिज़ाइन को बना लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने फंदे डाल लिए, मैंने टोटल यहाँ पर आठ और आठ सोलह और तीन उन्नीस, उन्नीस फंदे लेके मैं इस डिज़ाइन को आपको बना के दिखाऊंगी कि ये डिज़ाइन किस तरह से बनाया गया। तो यहाँ पर देखिए पहले फंदे को उतारिए या बनाइए, वो आपके ऊपर आपकी मर्जी। पहला फंदा मैंने इसी तरह से उतारा, अगला सीधा बनाया। अब धागा अपनी ओर करके जाली डालेंगे, जाली डाल के आगे हम यहाँ पर सात फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, सात फंदे सीधे बनाए। अब जो ये फंदा है अगला, इसके इस तरफ भी जाली डालेंगे, इस तरफ भी। तो धागा अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए इस फंदे को सीधा बनाएंगे, फिर से धागा अपनी ओर करेंगे तो इस फंदे के दोनों तरफ जाली आएगी। आगे सात फंदे फिर से हम सीधे बनाएंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, सात फंदे सीधे बनाए। जैसे यहाँ पर दो फंदे डाल के जाली बनाई थी, दो फंदों के बाद, तो यहाँ पर भी पहले यहाँ पर धागा अपनी ओर करके जाली डालेंगे और दो फंदे जो बचे हैं लास्ट में इन्हें सीधा ही बनाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर डिज़ाइन की पहली सिलाई को सीधी साइड से बनाते हुए कंप्लीट किया। डिज़ाइन की यहाँ पर दूसरी सिलाई और उल्टी सिलाई। दूसरी सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे, दूसरी सिलाई को हम एक एक फंदा लेते हुए ऐसे उल्टा उल्टा बनाएंगे। पूरी रो को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ उल्टा उल्टा बना के।
तो ये दूसरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट किया, लास्ट के फंदे को सीधा बनाएंगे। तो दूसरी सिलाई मैंने बना के उल्टी उल्टी कंप्लीट कर ली है। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी सिलाई, तीसरी सिलाई को जैसे पहली सिलाई बनाई थी उसी तरह से ही बनाएंगे, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर चेंज होगा। तो यहाँ पर पहला फंदा स्किप करके आगे दो फंदे अब की बार हमने सीधे बनाने, पहले एक फंदा बनाया था, अब जो ये जाली वाला फंदा इसको भी सीधा बनाएंगे। यानी कि टोटल पहली सिलाई में दो फंदे थे, अब की बार तीन फंदे सीधे हो गए। धागा अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए बीच वाले जो ये सात फंदे हैं इनको हमने सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी ओर। अब जो ये बीच का एक फंदा सीधा था, एक इधर जाली थी, एक इधर, इन तीनों फंदों को धागा अपनी ओर करके जाली डालते हुए तीन फंदे सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, धागा अपनी ओर। फिर से अगले सात फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी ओर। एक ये जाली वाला, दो ये, तीनों फंदों को यहाँ पर जाली डालते हुए सीधा बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। तो डिजाइन की तीसरी सिलाई हमने यहाँ पर सीधी साइड से बनाते हुए कंप्लीट की। डिजाइन की चौथी सिलाई, चौथी सिलाई को थोड़ा सा ध्यान से देखिए। चौथी सिलाई उल्टी उल्टी बनाई जाएंगी, लेकिन यहाँ पर हम धागा चेंज करेंगे तो किस तरह से इसको बनाएंगे। तो यहाँ पर अब हम सेकंड कलर लगाएंगे। सेकंड कलर किस तरह से लगाएंगे, तो पहले तो ये वाइट कलर से ही एक, दो, तीन और एक ये जाली वाला, चार फंदे हम यहाँ पर वाइट कलर से बनाएंगे। अब हमने क्या करना है, अब हमने ये सेकंड कलर येलो कलर लगाएंगे हम, और बीच में यहाँ पर हम डिजाइन में फ्लावर देंगे, बनाएंगे। तो किस तरह से बनाएंगे, अब ये सात फंदे हम सीधे बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात उल्टे बनाए। सात फंदे पहले चार फंदे वाइट कलर से उल्टे बनाए, फिर आगे सात फंदे येलो कलर से उल्टे बनाए। अब फिर से यहाँ पर वाइट कलर से एक, दो, तीन, चार और पाँच, पांच फंदे फिर से हम वाइट कलर से उल्टे बनाएंगे। आगे फिर से येलो कलर से बनाएंगे और सात फंदे हम बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और सात। फिर से लास्ट के चार फंदे हैं जैसे यहाँ पर थे, इन्हें हम वाइट कलर से ऐसे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, लास्ट वाले को सीधा बनाइए या उल्टा बनाइए, वो आपके ऊपर आपकी मर्जी है। तो ये फोर्थ रो को हमने उल्टी साइड से बना के कंप्लीट किया। डिज़ाइन की यहाँ पर देखिए पांचवी सिलाई, पांचवी सिलाई यानी कि फिफ्थ सिलाई। फिफ्थ सिलाई को किस तरह से बनाएंगे, ये यहाँ पर वाइट वाले फंदे तो हम वाइट कलर से ही ऐसे चार फंदे ये हैं सीधे बनाएंगे। चार फंदे सीधे बना के यहाँ पर जाली डालेंगे तो इसको ऐसे घुमा के पीछे ही छोड़ेंगे और येलो वाले धागे को आगे लेके आएंगे। और जो ये बीच में सात फंदे हैं येलो कलर के, इनको दो बार धागा घुमा के सीधी साइड है, पांचवी सिलाई है, उल्टे बनाएंगे इन्हें हम इस तरह से। दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। सात फंदे हमने दो बार धागा घुमा के येलो कलर के बनाए। धागा पीछे, धागा अपनी ओर वाइट कलर का। यहाँ पर जाली डालते हुए बीच के पांच फंदे वाइट कलर के, इन्हें सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर से ऐसे घुमा के जाली डालेंगे। यहाँ पर जाली डली, धागा अपनी ओर फिर से। अब जो ये येलो कलर वाले सात फंदे, इनको फिर से दो बार धागा घुमा के उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब इसे धागे को पीछे करेंगे, फिर से धागा अपनी ओर करेंगे। जाली डालते हुए धागा अपनी ओर करने से जाली डलेगी और ये बच्चे लास्ट के ये चार फंदे इनको सीधा बनाएंगे। तो ये धागा अपनी ओर करके जाली डालने से हमारे फंदे यहाँ पर बढ़ गए हैं, तो इनको हम घटाएंगे उल्टी साइड से लास्ट सिलाई में। तो ये पांचवी रो सीधी साइड के से बन के कंप्लीट है। डिज़ाइन की छठी सिलाई लास्ट सिलाई, इसमें जो हमारे फंदे जाली डालने से यहाँ पर बढ़े हैं उनको हम यहाँ पर जितने फंदे हमारे उन्नीस थे उन्नीस ही करेंगे। तो किस तरह से वाइट वाले धागे ये उल्टे फंदे बनाएंगे जो वाइट कलर के हैं, और जो ये येलो वाले फंदे हैं ये यहाँ पर देखिए पांच फंदे हमारे वाइट कलर से उल्टे बने। अब जो ये येलो वाले फंदे हैं इनको हम ऐसे खोल लेंगे, सातों फंदों को खोल के उल्टी साइड से हम इसको इस तरह से वाइट वाले धागे से थोड़ा सा हल्के से हाथ से टाइट करते हुए, ज़्यादा टाइट नहीं करना, सातों फंदों का एक फंदा वाइट कलर से उल्टा बनाएंगे। अब जो ये जाली वाला फंदा है इसको भी उल्टा बनाएंगे, एक दो तीन चार, यानी कि बीच में जितने ये वाइट वाले फंदे हैं इनको सभी को हम उल्टा बनाएंगे। चार पाँच छः सात, वही सात फंदे हमारे फिर से बीच में वाइट आ गए। फिर से येलो कलर के फंदे जो इनको खोल लेंगे, जो डबल धागा करके हमने बनाए थे। अब इन सातों फंदों में ऐसे नीडल डालते हुए और ऐसे करके सात का एक वाइट कलर से उल्टा फंदा बनाएंगे। अब जो ये फंदे हैं हमारे पास बाकी के, इन्हें हम ये जाली वाला भी एक दो तीन चार और लास्ट का पांचवा फंदा भी, तो ये पांच फंदे हम वाइट कलर से बनाएंगे। तो ये लास्ट सिलाई उल्टी साइड से बन के कंप्लीट है। तो यहाँ पर देखिए छह सिलाई यानी कि छठी सिलाई उल्टी साइड से बना के कंप्लीट कर ली है। अब सातवीं सिलाई को फिर से हम पहली सिलाई की तरह ही रिपीट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर छह सिलाई में डिज़ाइन कुछ इस तरह से हमारा बनता हुआ आया। इसी डिज़ाइन को मैं आपको थोड़ा सा बड़े में दिखाती हूँ कि फाइनल लुक किस तरह से आएगा। तो ये देखिए इसी डिज़ाइन को मैंने अलग-अलग करके धागे लगा के मैंने बनाया है। तो ये थोड़ा सा बड़े में डिज़ाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरह से बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, jacket में, cardigan में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के रेडीमेड जैसा डिज़ाइन बन के आएगा। तो डिज़ाइन आपके सामने है। अगर आपने मेरा डिज़ाइन पसंद आए, बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहे इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।